जय हिंद दोस्तों, मैं मुस्तजाब आपको स्वागत करता हूं अपने YouTube channel पर, जिसका नाम है Army Lovers taiyari। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, थक कर ना बैठ ए मंजिल का मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा, मिलने का मजा भी आएगा। आज हम लोग पढ़ेंगे पादप आकारिकी। मेरे दोस्त जो भी हमारे अगले वीडियो नहीं देखे हैं, पादप जगत का वर्गीकरण मेरे दोस्त एक ही वीडियो में हमने सेट मरवाया है। मेरे दोस्त आप लोग सेट मारिए और जोशो जुनून से बताइए कि आप लोगों को कितना आ रहा है। आज फिर हम लोग पढ़ेंगे पादप आकारिकी। जो भी मेरे दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, मेरे दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और राइट साइड में ऊपर बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, ताकि हम जो भी वीडियो डालें मेरे दोस्त आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। चलिए मेरे दोस्त हम आज स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक। मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है मुसला जड़ें। मूलांकुर से जो विकसित होने वाली जड़ें होती है मेरे दोस्त उसे हम मूलान मुसला जड़ें कहते हैं। मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती है। मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है मेरे दोस्त? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं अपस्थानिक मूल, वो करेक्ट बता रहे हैं। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे तीन नंबर क्वेश्चन। डेहलिया की जड़ें होती है कंदिल तथा पुलकित, कुंभिरूप, स्वांगीकारी, रेशेदार। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ये बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं, कंदिल और पुलकित होती है। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे चार नंबर क्वेश्चन। ऊपरी रोही मूल मिलती है तीनों स्पोरा में, अमरबेल में, आर्किड्स में, भारतीय रबर में। जल्दी बताइए मेरे दोस्त आप लोग, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन है मेरे दोस्त, जल्दी बताइए मेरे दोस्त आप लोग, जल्दी मेरे दोस्त बताइए, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन है। जो भी मेरे दोस्त बता रहे हैं आर्किड, वो करेक्ट आंसर बता रहे हैं मेरे दोस्त, ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त पांच नंबर क्वेश्चन। न्यूमेटाफोर्स प्रायः मिलती है मेरे दोस्त, किसमें मिलती है? जो न्यूमेटाफोर्स मिलते हैं मेरे दोस्त किसमें मिलती है? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन बता रहे हैं मैंग्रोव पादपों में करेक्ट बता रहे हैं, मैंग्रोव पादपों में मिलता है। चलिए मेरे दोस्त हम लोग समय बगैर गंवाते हुए मेरे दोस्त हम लोग आगे बढ़ते हैं। छह नंबर क्वेश्चन, अवस्था मूल पाई जाती है चावल में, गन्ने में, मूंगफली में, चन्ने में। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं करेक्ट है, गन्ने में पाई जाती है अवस्था मूल।
अब मेरे दोस्त देखिए, वो था अवस्था मूल, यह है अस्थम मूल किसमें पाई जाती है? तो अस्थम मूल जो पाई जाती है मेरे दोस्त, वो पाई जाती है अपस्थानिक जड़े में। अपस्थानिक जड़ें जो होती है मेरे दोस्त, वो पाई जाती है अवस्था मूल गन्ने में पाई जाती है। आप लोग ये मेरे दोस्त दोनों घुमाने वाला क्वेश्चन है, थोड़ा आप लोग इस पर ध्यान दीजिएगा। चलिए मेरे दोस्त, हम लोग देखते हैं आठ नंबर क्वेश्चन। जड़ें विकसित होती है प्रांकुर से, मूलांकुर से, तने से, पत्ती से। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, जड़ें विकसित होती है। जो भी ऑप्शन नंबर बी बता रहे हो करेक्ट है, मूलांकुर से विकसित होती है। गाजर है एक, जड़ है, तना है, पुष्प है, पुष्प कर्म है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, गाजर क्या है? जो भी ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो करेक्ट है, जड़ होगा। चलिए मेरे दोस्त, हम लोग देखेंगे अब दस नंबर क्वेश्चन। बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती है? जल्दी बताइए मेरे दोस्त। जो भी ऑप्शन नंबर सी बता रहे हो करेक्ट बता रहे हैं मेरे दोस्त, स्तंभ मूल कहलाती है। बरगद के पेड़ से, पेड़ के तने से लटकने वाली जो मोटी जड़ें होती है। हम लोग अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त ग्यारह नंबर क्वेश्चन। आलू का खाने योग्य भाग कौन सा है? जड़ है, कलिका है, फल है, तना है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त। जो भी मेरे दोस्त बता रहे हैं तना, वो करेक्ट बता रहे हैं, option number D correct answer है। चलिए मेरे दोस्त, अब हम लोग देखेंगे बारह नंबर क्वेश्चन। पर्णकाय स्तंभ एक रूपांतरण है, जड़ का, तना का, पत्ती का, इनमें से किसी का भी नहीं। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, जो भी ऑप्शन नंबर बी बता रहे हो करेक्ट बता रहे हैं। चलिए मेरे दोस्त, अब हम लोग देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन। नागफनी में प्रकाश संश्लेषी कार्य होती है धनकंद द्वारा, पर्णकाय स्तंभ द्वारा, पर्णयित विन्य द्वारा, सलकंद द्वारा। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, नागफनी में प्रकाश संश्लेषण होती है। जो भी मेरे दोस्त बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी पर्णकाय स्तंभ द्वारा करेक्ट आंसर बता रहे हैं। चलिए मेरे दोस्त, अब हम लोग देखेंगे चौदह नंबर क्वेश्चन। आलू भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे क्या कहा जाता है? सलकंद, धनकंद, परकंद, कंद, क्या कहा जाता है मेरे दोस्त? जो भी ऑप्शन नंबर बी डी बोल रहे हैं वो करेक्ट आंसर बोल रहे हैं, कंद होगा मेरे दोस्त। चलिए मेरे दोस्त, अब हम लोग देखेंगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन। हल्दी के पौधे का खाने योग्य भाग कौन सा है? जड़ है, परकंद है, फल है, कंद है। जल्दी मेरे दोस्त आप लोग बताइए, हल्दी का पौधे का खाने योग्य भाग कौन सा है?
जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं, वो मेरे दोस्त परकंद होगा। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग जानेंगे सोलह नंबर क्वेश्चन। अदरक क्या है? रूपांतरित जड़ है, राइजोम है, ट्यूबर है, बल्ब है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, बहुत मस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन है बहुत मेरे दोस्त, जल्दी बताइए। हर एग्जाम में देखने को मिलता है मेरे दोस्त, कोई भी एग्जाम हो बहुत महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है मेरे दोस्त। जो भी मेरे दोस्त बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी वो करेक्ट बता रहे हैं, राइजोम। अदरक है एक, अदरक को हम एक राइजोम के नाम से जानते हैं मेरे दोस्त, अदरक जो है राइजोम है। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह। हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे। देखिए मेरे दोस्त, प्याज परिवर्तित रूप है तने का, जड़ का, पत्तियों का, फल का। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ये बता रहे हैं करेक्ट बता रहे हैं, प्याज परिवर्तित रूप है तने का। निम्न में से किसकी पत्ती में पर्णदल प्राय न्यूनीकृत होता है? जल्दी बताइए मेरे दोस्त, जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी शुष्कोद्भिद में वो करेक्ट बता रहे हैं मेरे दोस्त। अब हम लोग देखेंगे उन्नीस नंबर क्वेश्चन मेरे दोस्त, वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं क्या कहलाते हैं? जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते उसे क्या कहा जाता है मेरे दोस्त? जल्दी बताइए, बहुत महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है मेरे दोस्त। जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर सी क्रिप्टोगैम्स को करेक्ट बता रहे हैं, पुष्प नहीं बनते हैं मेरे दोस्त, यह क्रिप्टोगैम्स होता है। चलिए अब हम लोग देखेंगे बीस नंबर क्वेश्चन मेरे दोस्त, संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? अमरबेल, रेफलेशिया, लोरेंथस, ड्रोसेरा। जल्दी बताइए मेरे दोस्त आप लोग। जो भी ऑप्शन नंबर बी बता रहे हो करेक्ट बता रहे हैं, रेफलेशिया। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे इक्कीस नंबर क्वेश्चन, फूल गोभी का खाने योग्य भाग क्या है? फल है, कलिका है, पुष्प है, पुष्पकर्म है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त आप लोग, जल्दी मेरे दोस्त, जो भी बता रहे हैं मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर डी वो करेक्ट बता रहे हैं। यह होगा पुष्पकर्म, जो फूल गोभी का भाग खाया जाता है मेरे दोस्त उसे हम कहते हैं पुष्पकर्म। अब हम लोग देखेंगे बाईस नंबर क्वेश्चन मेरे दोस्त, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? पुष्प है, बी नंबर ऑप्शन पत्ती है, सी नंबर ऑप्शन तना है, डी नंबर ऑप्शन जड़ है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त आप लोग।
पौधे का महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे तेईस नंबर क्वेश्चन। परागकोश से वर्तिकार तथा वर्तिकार तक पराग का स्थानांतरण क्या कहलाता है? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं परागन, वो करेक्ट बता रहे हैं मेरे दोस्त। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे चौबीस नंबर क्वेश्चन। एनिमोफिली परागन है। मेरे दोस्त क्वेश्चन बहुत फंसाता है एनिमोफिली या एंटोमोफिली। और जो आप लोगों को मेरे दोस्त ये आप लोग इसको भूलिएगा मत, याद रखिएगा जो एनिमोफिली बोले तो वायु द्वारा होता है, एनिमोफिली जो होता है वायु द्वारा, और जो एंटोमोफिली होती है मेरे दोस्त वो कीटों द्वारा होती है। जो भी ऑप्शन नंबर मेरे दोस्त सी बता रहे हैं वो करेक्ट है। जो एनिमोफिली होती है वो मेरे दोस्त वायु द्वारा होती है एनिमोफिली। अब हम लोग देखेंगे पच्चीस नंबर क्वेश्चन। देखिए मेरे दोस्तों क्वेश्चन आ भी गया एंटोमोफिली, ये दो है मेरे दोस्त, इसको आप लोग बहुत बढ़िया से याद कीजिएगा। देखिए मेरे दोस्त जो एन एंटोमोफिली होती है परागण होती है, देखिए मेरे दोस्त किस तरह घुमाया है, जंतुओं द्वारा होती है, कीटों द्वारा होती है, वायु द्वारा। इसमें भी देखिए मेरे दोस्त ऑप्शन दिया है वायु द्वारा, इसमें देखिए भी मेरे दोस्त आप लोग कीटों द्वारा, इसमें भी ऑप्शन दिया है। अगर जो आप लोग बढ़िया से नहीं याद कीजिएगा मेरे दोस्त ये कीटों द्वारा आप लोग इसमें मार दीजिएगा तो गलत हो जाएगा। अगर मान लीजिए इसमें आप मार सकते हैं, अगर बढ़िया से नहीं याद होगा तो मेरे दोस्त ये अगर जो मार दीजिएगा तो ये भी गलत हो जाएगा। इसलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा मेरे दोस्त, इसलिए कि आज जो भी मेरे दोस्त आप लोग सेट मारिएगा तो जही जो सही रहेगा मेरे दोस्त वही मारिएगा, तुक्का लगाने के फेर में मत रहिएगा। इसलिए कि हर एग्जाम में अब नेगेटिव मेरे दोस्त मिल रहा है। जानेंगे मेरे दोस्त छब्बीस नंबर क्वेश्चन, जूफिली परागण होता है किसमें होता है? जंतुओं द्वारा होता है, जल द्वारा होता है, वायु द्वारा होता है, कीट द्वारा होता है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त आप लोग, जूफिली परागण किसमें होता है? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो करेक्ट बता रहे हैं, जूफिली परागण जो होता है वो जंतुओं में होता है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, ऑर्निथोफिली परागण होता है पक्षियों में, चमगादड़ों द्वारा, वायु द्वारा, मानव द्वारा। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं मेरे दोस्त। ऑर्निथोफिली जो परागण होते हैं वो पक्षियों द्वारा होता है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, जल द्वारा परागण कहलाता है। जल द्वारा परागण कहलाता है जूफिली, हाइड्रोफिली, एंटोमोफिली, एनिमोफिली। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, जल द्वारा परागण क्या कहलाता है?
जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं करेक्ट बता रहे हैं, हाइड्रोफिली होता है जल द्वारा परागण। अब हम लोग देखेंगे उनतीस नंबर क्वेश्चन, जो परागण बंद पुष्पों में होता है क्या कहलाता है? जल्दी बताइए मेरे दोस्त। बहुत बहुत बढ़िया ये क्वेश्चन है। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बता रहे हैं ए क्लेसेप्टोमी, वो करेक्ट आंसर बता रहे हैं। जो परागण बंद पुष्पों में होता है उसे हम क्लेसेप्टोगेमी कहते हैं। मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे तीस नंबर क्वेश्चन। हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। वर्तिकाग्र सदैव खुदरा एवं चिपचिपा होता है, जल परागित पुष्पों में होता है, कीट परागित पुष्पों में होता है, वायु परागित पुष्पों में होता है, सभी पराग प्रकार के पुष्पों में होता है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त। जो भी मेरे दोस्त बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी वो करेक्ट बता रहे हैं। वर्तिका सदैव खुदरा जो चिपचिपा होता है मेरे दोस्तों कीटों द्वारा होता है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त इकतीस नंबर क्वेश्चन, निषेचन के पश्चात बीजों के बीजावरण विकसित होते हैं अध्यावरणों से, भ्रूणपोष से, निभाग से, बीजांड से। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं करेक्ट बता रहे हैं, अध्यावरणों से होता है। निषेचन के पश्चात बीजों के बीजावरण विकसित होते हैं अध्यावरणों से। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त बत्तीस नंबर क्वेश्चन, द्विनिषेचन मुख्य लक्षण है क्या है मेरे दोस्त? अनावृत बीजियों में द्विनिषेचन होता है मेरे दोस्त। चलिए अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त तीस तैंतीस नंबर क्वेश्चन। आज हम लोग मेरे दोस्त पादप आकारिकी इस वीडियो में खत्म कर देंगे। बिना निषेचन के एक अंडाशय के फल में विकसित होने को क्या कहते हैं मेरे दोस्त? बिना निषेचन के एक अंडाशय के फल में, अंडाशय जो होता है मेरे दोस्त जल्दी बताइए, अंडाशय फल में विकसित होने को क्या कहते हैं? जल्दी बताइए मेरे दोस्त। बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। जो भी मेरे दोस्त बी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं पर्निथोकॉर्पियो करेक्ट बता रहे हैं, पर्निथोकॉर्पी होता है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त चौंतीस नंबर क्वेश्चन, एक सत्य फल प्रवर्धित होता है अंडाशय से, पुष्पासन से, दालों से, आमाशय से। जल्दी बताइए मेरे दोस्त। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो करेक्ट बता रहे हैं, सत्य फल जो होता है मेरे दोस्त वो अंडाशय से होता है। जो असत्य फल होता है मेरे दोस्त वो बीजांडों से होता है असत्य फल। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त पैंतीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक सत्य फल है? मेरे दोस्त, सेब जो है एक सत्य फल है, सुपारी, आम, काजू ये असत्य फल है। नारियल का आम, नारियल तथा आम के फल होते हैं मेरे दोस्त, उसे हम एक ड्रॉप के नाम से जानते हैं, डुप, डुप के नाम से जानते हैं मेरे दोस्त। पके हुए आम का खाने योग्य भाग क्या होता है मेरे दोस्त? बड़ा फल भित्ति, मध्य फल भित्ति, अतः फल भित्ति, फल भित्ति। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं, मध्य फल भित्ति होता है। अब हम लोग देखेंगे अड़तीस नंबर क्वेश्चन, नारियल का खाने योग्य भाग क्या है मेरे दोस्त? फल भित्ति होता है, भ्रूण पोष होता है, पूर्ण बीज होता है, बीजावरण होता है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हो करेक्ट बता रहे हैं, भ्रूण पोष होता है, नारियल का खाने योग्य भाग भ्रूण पोष होता है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त उनचालीस नंबर क्वेश्चन, लीची फल का खाने योग्य भाग क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए मांसल पुष्पासन, ऑप्शन नंबर बी एरिल, ऑप्शन नंबर सी मध्य फलभित्ति, ऑप्शन नंबर डी बीज, बीज पत्र होता है। जल्दी बताइए मेरे दोस्त। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हो करेक्ट बता रहे हैं, लीची फल का खाने योग्य भाग एरिल होता है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त चालीस नंबर क्वेश्चन, सेब एक नाशपाती, नाशपाती में खाने योग्य भाग होता है। बड़ा फल भित्ति, मध्य फल भित्ति, अतः फल भित्ति, मांसल पुष्पासन। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, सेब और नाशपाती खाने योग्य भाग है। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं करेक्ट बता रहे हैं, मांसल पुष्पासन होता है मेरे दोस्त। बहुत बढ़िया ये क्वेश्चन है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त इकतालीस नंबर क्वेश्चन, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? गुद्देदार पुष्पासन, बीजाणु, दोनों, फली। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है मेरे दोस्त, ये हर एग्जाम में ये पूछता है मेरे दोस्त। आर्मी हो, रेलवे हो, SSC GD हो, चाहे जो भी एग्जाम है जो जिसमें जनरल साइंस पूछता है सभी में पूछता है मेरे दोस्त। जो भी बता रहे हैं ऑप्शन नंबर ए वो करेक्ट आंसर बता रहे हैं मेरे दोस्त, गुद्देदार पुष्पासन होता है। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त बयालीस नंबर क्वेश्चन, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं? ईख में, मूंगफली में, बादाम में, साइकस में। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया, साइकस होगा मेरे दोस्त। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, बीज विकसित होता है स्त्री केसरों से, बीजांडों से, ऑप्शन डी अंडाशयों से, ऑप्शन डी परागकोशों से। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, बीज विकसित होते हैं। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं करेक्ट बता रहे हैं, बीजांडों से विकसित होता है बीज। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त चौवालीस नंबर क्वेश्चन। आज हम लोगों को मेरे दोस्त पादप आकारिकी को खत्म कर देना है, फिर कल से स्टार्ट करना है मेरे दोस्त। देखिए मेरे दोस्त, हम लोग देखेंगे चौवालीस नंबर क्वेश्चन, सजीव परजक अंकुरन किसमें पाया जाता है? सजीव परजक अंकुरन किसमें पाया जाता है? अनानास में, राइजोफोरा में, राइजोक्लोनियम में, राइजोबियम में। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, सजीव परजक अंकुरन किसमें पाया जाता है? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं, राइजोफोरा में पाया जाता है जीव परजक अंकुरन। अब हम लोग देखेंगे मेरे दोस्त पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, अधोभूमिक अंकुरन पाया जाता है कद्दू में, मक्का में, ऑप्शन नंबर सी राइजोफोरा में, ऑप्शन नंबर डी सेब में। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, बहुत बढ़िया ये क्वेश्चन है। अधोभूमिक अंकुरन पाया जाता है किसमें पाया जाता है मेरे दोस्त? वो पाया जाता है अब मक्का में। जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं वो करेक्ट बता रहे हैं। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग देखेंगे छियालीस नंबर क्वेश्चन, भूमपोरिक अंकुरन पाया जाता है मक्का में, गेहूं में, मटर में, अरंडी में। जल्दी बताइए मेरे दोस्त, बहुत बढ़िया ये क्वेश्चन है मेरे दोस्त, जल्दी बताइए आप लोग, इसका जवाब जल्दी दीजिए मेरे दोस्त। जो भी मेरे दोस्त बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर डी वो करेक्ट बता रहे हैं, अरंडी में भूमपोरिक अंकुरन पाया जाता है, अरंडी में पाया जाता है मेरे दोस्त। आज का ये मेरे दोस्त पादप आकारिकी का लास्ट क्वेश्चन है ये सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटाहारी पादप है? जल्दी बताइए मेरे दोस्त। पैशन फ्लावर्स पादप, घटपर्णी, रात की रानी या night queen. Option number D मेरे दोस्त फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट. जल्दी बताइए मेरे दोस्त, बहुत महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है मेरे दोस्त। निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटाहारी है? जो भी मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर बता रहे हैं बी वो करेक्ट आंसर बता रहे हैं मेरे दोस्त, बहुत बढ़िया मेरे दोस्त। चलिए मेरे दोस्त अब हम लोग ये जितना पादप आकारिकी है मेरे दोस्त एक ही वीडियो में है, आप लोग देखिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जो भी मेरे दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, राइट साइड, राइट साइड में ऊपर बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम जो भी वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मेरे दोस्त अगर मेरे क्लास अच्छा लगे तो और हमारे कमेंट बॉक्स में भी जवाब दीजिए। फिर हम लोग मिलते हैं कल सात बजे शाम। जय हिंद दोस्तों।